हेलो एवरीवन, मैं रचना आप सभी का मोस्ट वेलकम करती हूँ हमारे चैनल Rachna Palak blogs में। सो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। और गाइस अभी टाइम हो रहा है साढ़े चार, तो शाम के साढ़े चार हो रहे हैं और मैं अभी आई हूँ ड्यूटी से। तो पन पच्चीस मिनट हो गए मुझे, मतलब चार बज के पाँच मिनट पे आ गई थी मैं घर पे। तो मुझे इतनी तेज़ भूख लगी है, तो बच्चे अभी ड्यूटी सॉरी कोचिंग चले गए हैं, तो मैंने कहा अभी मैं बना लेती हूँ मेरे लिए चाय, और मुझे भूख लगी तो मैं सुबह ना आटा लगा के रख गई थी मैं, तो आटा ऐसे लगाया था कि मतलब रोटी सेकनी थी, लेकिन मैं मैं ना लेट हो रही थी तो मैंने आटा रख दिया था। मैंने कहा चलो मैं बाद में देखूँगी, बाद में सेक लूँगी, लेकिन करते ही करते टाइम हो गया, बना ही नहीं पाई। तो फिर आटा रखा हुआ था, तो मैंने कहा चलो मैं वही आटे का सेक लेती हूँ दो तीन पराठे, मेरे लिए दो पराठे हो जाएंगे अभी खाने के लिए, बहुत तेज़ भूख लगी है। और अभी मैं चाय बना लेती हूँ। सो ये देखिए चाय मैंने यहाँ पे रख दी हुई है बनने के लिए, बन ही रही है। और चाय मैंने थोड़ी सी एक्स्ट्रा भी बना ली है क्योंकि ये भी अभी इनकी भी पाँच बजे छुट्टी हो जाएगी तो ये भी आ जाएंगे <clears throat> ड्यूटी से, तब तक बनेंगे, तब तक आ ही जाएंगे, थोड़ी देर रखी रहेगी, कोई बात नहीं। और पराठा भी अगर ये खाएंगे तो इनसे भी मैं पूछ लेती हूँ, तो पराठा भी सेक लूँगी। सो गाइस आप लोग बताना कि आप लोग कैसे हो एंड कमेंट करके बताना, ठीक है। और वीडियो कैसे लगा है आप लोगों को ये भी बताना। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना प्लीज़ यार। आप लोग सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो इसलिए मैं वीडियो नहीं डालती हूँ, मुझे अच्छा नहीं लगता है कि मुझे बार बार बोलना रहता है प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो, चैनल सब्सक्राइब कर लो, तो मैं इसलिए डालती नहीं। तो और देखो इतने सारे बर्तन रखे हुए हैं ना धुलने के लिए कि मैं क्या बताऊँ कि मैं तो सुबह सब कुछ करके जाती हूँ, फिर भी ना बच्चे स्कूल से आते हैं वो खाना ना खाते हैं ना, तो इस वजह से पूरे बर्तन इकट्ठे करके रख देते हैं, इतने सारे कर देते हैं, ऐसे लगता है कितने सारे लोगों ने खाना खाया। दो बच्चे खाना खाते हैं लेकिन बर्तन बहुत सारे इकट्ठे कर देते हैं। तो अभी मैं बना लेती हूँ पराठा, बन रही है चाय, फिर मैं आप लोगों से मिलती हूँ। और देखो मेरा फेस कैसे लग रहा है ना, आजकल मेरा फेस शाइनिंग कर रहा है <laughs> ऐसा मुझे लग रहा है। पहले मैं बहुत टेंशन में रहती थी, बहुत ज़्यादा। फ़िलहाल अभी मेरी टेंशन कम हो चुकी है। मैंने ड्यूटी छोड़ दी थी वहाँ से जहाँ मैं पहले करती थी। इसके बाद मुझे बहुत टेंशन थी यार, क्या करूँ, कहाँ जाऊँ, क्योंकि जब नौकरी छूटती है ना तब पता चलता है, है ना, घर बैठ जाओ जब पता चलता है कि क्या कितनी बड़ी हमने अपना खुद नुकसान कर लिया था वहाँ से छोड़ने के बाद। मैंने खुद छोड़ दी थी वहाँ से नौकरी, तब मुझे पता चला कि यार मैंने बहुत बड़ी गलती कर दी, दो महीने में घर पे बैठी रही। फिर इसके बाद अब कुछ नहीं, मुझे उससे भी अच्छी मिल गई, कर रही हूँ फ़िलहाल। तो चलिए अभी मैं बना लेती हूँ चाय, बना लेती हूँ पराठा, फिर आप लोगों से मिलती हूँ, है ना। लाइक करना वीडियो को प्लीज़।
सो गाइस हम चाय पी के और नाश्ता करके तो मैं अभी थोड़ी देर के लिए ऐसी लेटी हुई थी तो <clears throat> मैंने कहा चलो आप लोगों से बात करती हूँ। और क्योंकि ना बहुत दिन हो जाते हैं मैं वीडियो नहीं डाल पाती हूँ तो मुझे बहुत सारी बातें आप लोगों से करनी भी रहती हैं, तब भी मैं नहीं कर पाती हूँ, क्योंकि मेरे पास टाइम नहीं रहता है ना इस वजह से। तो कुछ लोगों ने मेरे से बहुत सारे तो ऐसे मतलब ज़्यादा कमेंट तो नहीं आते मेरे वीडियो में, आप लोगों ने देखे होंगे, बट हाँ ये जो लोग मेरे इंस्टाग्राम पे जुड़े हुए हैं तो वहाँ पर बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं। वहाँ पे इनबॉक्स में तो मैं किसी का रिप्लाई नहीं कर पाती हूँ, बट वीडियो पर भी बहुत सारे कमेंट रहते हैं, पर मैं इतना ध्यान नहीं देती हूँ। तो बहुत सारे नेगेटिव कमेंट भी रहते हैं, पॉजिटिव भी, पर मुझे उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जिसको जो बोलना है बोल लिए और जिसको नहीं बोलना है तो अच्छी बात है, पर मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। कुछ लोगों ने मुझे बोला था कि आप थोड़ा सा, मैं इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि मुझे बोला गया, ऐसे शब्द जब बोले जाते हैं ना तो बुरे लगते हैं। तो मैंने कहा चलो, मैं काफ़ी दिन से मेरे पास ना कमेंट आता रहता है, काफ़ी दिन से मेरे पास। पहली बात तो इनसे मैं इनबॉक्स में थोड़ी सी बात कर चुकी हूँ, हाय हेलो कर चुकी हूँ, तो वहाँ पे ये मुझे इनबॉक्स में मैसेज करते हैं। आप मुझे ये पता है कि आप मेरा यूट्यूब चैनल भी देखते हैं, इंस्टाग्राम पर भी मुझे फॉलो करते हैं, अच्छी बात है, आप मुझे अगर सपोर्ट करते हैं तो। बट प्लीज़ ऐसे कोई भी कमेंट, ऐसे कोई भी मैसेज मत कीजिए जिससे मुझे बुरा लगे, मेरे हस्बैंड को बुरा लगे। कुछ उन्होंने जिससे मतलब मैं नाम नहीं लूँगी यहाँ पे, बताती उन्होंने क्या बोला है कि जितना टाइम आप अपना वीडियो बनाने में लगाते हैं, जितना टाइम आप इंस्टाग्राम को देते हैं, उतना टाइम अगर आप अपने बच्चों को देंगे तो बच्चे अच्छे से पढ़ लिख जाएँगे। यस, है ना, यही बोला है। ओके, मैं आपकी बात मानती हूँ, बट आपको पता है क्या, अगर मेरा वीडियो पाँच मिनट का रहता है, छः मिनट का रहता है या दस मिनट का रहता है, तो सोचो चौबीस घंटे में मैं अपने लिए सिर्फ दस मिनट का टाइम निकालती हूँ, राइट। इससे ज़्यादा मेरे पास टाइम नहीं रहता है। मैं पूरा टाइम अपने बच्चों को देती हूँ, बच्चों को पढ़ाती हूँ, उनको कोचिंग भेजाती हूँ, स्कूल भेजती हूँ, मैं जॉब करती हूँ। इसके बाद जो भी टाइम मेरे पास रहता है मैं उसमें अपना वीडियो बनाती हूँ। और <clears throat> इसी वजह से मैं कोई भी वीडियो नहीं डाल रही थी, क्योंकि ना आप लोगों के ही कमेंट रहते हैं, आप इतना टाइम तो अपनी वीडियो में देते हो, इतना टाइम अपने बच्चों को पढ़ा सकते हो। सो यस, हम अपने बच्चों को ज़रूर पढ़ा सकते हैं और पढ़ाती हूँ मैं। अब मेरे बच्चे अच्छे स्कूल में पढ़ते हैं, ठीक है। मैं यहाँ पे नहीं बताऊँगी कि कौन से स्कूल में पढ़ते हैं, कितना उनका फीस रहता है, ये सब नहीं बताने आई। और अगर आप लोगों को ये भी जानना ज़रूरी है, अच्छा लगेगा तो मैं बता दूँगी, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट मैं अभी नहीं बताऊँगी।
ठीक है? तो मैं अपने बच्चों पे पूरा ध्यान देती हूँ, अच्छे से पढ़ाती हूँ उनको, अच्छे से लिखाती हूँ जो भी है, और उनको स्कूल भी भेजती हूँ। इसमें मेरा पूरा सपोर्ट मेरे हस्बैंड करते हैं, पूरा सपोर्ट करते हैं बच्चों को अच्छी खासे। अगर मैं नहीं कर पाती हूँ, मुझे सुबह बहुत जल्दी जाना रहता है है ना? एक आध दिन मैं कभी मुझे टाइम मिलेगा तो मैं सुबह से लेकर शाम तक का मेरा रूटीन शेयर करूँगी कि मैं देखो कैसे मैनेज करती हूँ। अपना घर, मेरे बच्चे और मेरी जॉब, सब कुछ मैं कैसे मैनेज करती हूँ, मैं इस पर वीडियो ज़रूर बनाऊँगी आप लोगों को, क्योंकि आप लोगों को ही लगता है ना कि मैं जितना टाइम वीडियो पर दे रही हूँ उतना टाइम अपने बच्चों पे नहीं दे रही हूँ। तो यार मेरे बच्चे बहुत अच्छे से पढ़ते हैं, बहुत अच्छी स्कूल में पढ़ते हैं, है ना, और अच्छी खासी पढ़ाई करते हैं। मेरे बच्चे डेढ़ घंटे से अभी कोचिंग में ही है, कोचिंग में गए हैं, अभी शाम के छः बजने वाले हैं, दो दो मिनट रह गया है अभी, देखो पूरा दो मिनट है, छः साढ़े चार बजे से गए हैं, अभी आए नहीं हैं, छः बजे आएँगे, सवा छः बजे आएँगे, उनका कोई टाइम नहीं रहता है, साढ़े छः तक भी पढ़ा देती है मैडम, छः बजे तक, सवा छः तक मैं जाऊँगी, उनको लेके आऊँगी। अभी जब कॉल आएगा तब मैं लेने जाऊँगी। अच्छे पढ़ते हैं यार मेरे बच्चे, तो प्लीज़ ऐसे कमेंट मत कीजिए, ठीक है। और बस यही बोलना था आप लोगों को। और अगर आप लोग ऐसे कमेंट करेंगे तो मैं आप लोगों को ब्लॉक कर दूँगी, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। अगर ब्लॉक होना है तो प्लीज़ कमेंट ऐसे करते रहिए, मैसेज करते रहिए मुझे, और कुछ नहीं, ठीक है। अभी मैं इस वीडियो को करती हूँ एंड, मिलती हूँ आप लोगों से एक अच्छे से ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए bye bye, love you all, take care.